एसा कोई जिन्दा व्यक्ति नहीं है, जिसे किसी ने किसी रूप में अपने जिन्दगी को बहतर बनाने की जरूरत नहीं है, हर एक और मेरा मतलब है हर एक को उसकी जिन्दगी के किसी ने किसी क्षेतर में समर्द होने की जरूरत है। सक्सेस पत्रिका के संस्थापक Dr. Orison S. Modern का यह कतन इस बात का प्रतीक है कि किस प्रकार की किताबें उन्नती करने में आपकी सहायता करके आपकी जिन्दगी को सुधारने में सहायक होती है अगर आप खुद को सुधारने के लिए उत्सुख हैं तो एसी किताबें पढ़ें जो आपकी रूची को उंचा बना सके आपकी कल्पना शीलता को परिश्करत कर सके आपकी महतव कांक्षाओं को स्पष्ट कर सके और आपके आदर्शों को बुलंदी दे सके मन को तागत देने वाली किताबें पढ़ें और सुनें जो किसी मकसद के लिए आपको गहराई तक जंज कोरें एसी किताबें पढ़ें जो आपको काम करने के लिए और कुछ पहतर बनने के लिए कुछ बनने की खातिर ज्यादा कोशिश करने के लिए और दुनिया में कुछ कर गुजरने के लिए संकलवान बनाए रोज 15 मिनिट की एकागर पढ़ाई करके आप 5 साल में महान लेखकों के किताबें पढ़ सकते हैं क्या आप उस तरह की किताबें पढ़ रहे हैं जिनका सुजाव डाक्टर मार्डेन ने दिया है क्या आप रोज कम से कम 15 मिनिट पढ़ रहे हैं हर रोज अगर जवाब हाँ है तो खुद को बढ़ाई दीजिए क्योंकि आप वाकई पढ़ रहे हैं और जिन्दगी में समर्द हो रहे हैं मैं आपका आखवान करता हूँ कि आप हर दिन पढ़ा ही जारी रखें या अगर आप पढ़ना नहीं चाहते तो मैं कहता हूँ कि हर दिन पढ़ना शुरू कीजिए मैं आपका आखवान करता हूँ कि आप डोक्टर मार्डेन की सलाम आने और एसी किताबें पढ़ें या सुनें जो आपकी रूची को बेहतर बना सके आपकी कलपना शेल्टा को बेहतर बना सके आपकी महतव कांखशा को स्वश्ट कर सके और आपके आदर्सों को बुलंदियां दे सके अगर आप ऐसा करते हैं तो पढ़ने की छुपी ताकत जिन्दगी के हर मुकाम पर आपको समर्द बनाएगी अपनी बात खतम करते हुए मैं आपकी सवलता की कामना करता हूँ कि जो किताबें आप पढ़ेंगे या सुनेंगे उससे कुछ ग्रहन करेंगे और हमेशा याद रखेंगे कि जब आप पढ़ना जारी रखते हैं तो आप अपनी उन्नती भी जारी रखते हैं धन्यवाद हिंदी ओडियोबुक डोट कॉम आपका दिन शुब हो